सभी रचनात्मक कृत्यों के पीछे एक अंतर्निहित रहस्य है। ये कहाँ से आता है? कभी कभी यह रचनात्मक लोगों के लिए भी एक रहस्य होता है, जो अपने मस्तिष्क में उमड़ते विचारों से इतने अभिभूत हो जाते हैं कि उन्हें मुश्किल से पता चलता है कि कहाँ से शुरू करें। हाथ उठाता है कभी कभी वह रहस्य एक अंतर्निहित भय के साथ आता है। यदि सामने आने वाली कला अजीब या परेशान करने वाली है तो वह कलाकार के बारे में क्या कहता है? Stop motion British animator Robert Morgan की पहली फीचर फीचर फ़िल्म है, जो कलात्मक रचना के रहस्यों और चिंताओं को दर्शाती है। जैसा कि मैंने पहले कभी कोई फ़िल्म नहीं देखी है। यह एक ऐसी फ़िल्म है जिसमें शैली का इतना सार है कि मैंने पहले कभी ऐसी कोई फ़िल्म नहीं देखी। शायद अधिक परेशान करने वाली। यह उन लोगों के लिए एक अनोखी परेशान करने वाली फ़िल्म है जो, आप जानते हैं, अपने उपजाऊ लेकिन अनजाने दिमाग से जूझते हैं। क्या stop motion उन लोगों से बात करेगा जो रचनात्मक नहीं हैं? मैं ऐसा सोचना चाहता हूँ। लेकिन मुझे नहीं पता। सिवाय इसके नायक, थर्टी इश एला, आइसलिंक फ्रांकोसी, भयानक रूप से प्रतिभाशाली, एक एनिमेटर जो यूके, लंदन, शायद, में एक अपरिभाषित जगह पर रहता है और काम करता है। अल्पविराम। नहीं लगता कि वह बहुत रचनात्मक है। एला अपनी दबंग, कृपालु एनिमेटर माँ, स्टेला गोनेट, के साथ काम कर रही है, जो अपने हाथों में गंभीर गठिया से इस हद तक पीड़ित है कि वह अपने दम पर नाजुक, सटीक stop motion काम करने में असमर्थ है। इसलिए वह एला को निर्देश देती है। आधा मिलीमीटर बाईं ओर, माँ अपने छोटे से होम स्टूडियो में एला के कान में भौंकती है, एक उदास साइक्लोप्स महिला के बारे में, जो संभवतः माँ की आखिरी फ़िल्म होगी, छोटे कठपुतली स्टार के मामूली हेरफेर का निर्देशन करती है। एला अपनी बौद्धिक और रचनात्मक रूप से कमज़ोर स्थिति से निराश है। जब उसका प्रेमी, टॉम टॉम यॉर्क, उससे पूछता है, क्या तुम अपनी खुद की फ़िल्में नहीं बनाना चाहती? अपनी खुद की आवाज़ ढूंढना चाहती हो? वह निराश होकर जवाब देती है, मेरे पास अपनी आवाज़ नहीं है, अब। मेरा दृढ़ विश्वास है कि हम सभी ईमानदार बंदर स्वाभाविक रूप से, सहज रूप से रचनात्मक हैं।
सिवाय इसके कि यह अक्सर हमारे जीवन के कुछ महत्वपूर्ण प्रारंभिक बिंदु पर हमसे बाहर हो जाता है। स्कूली शिक्षा का रेजिमेंटेशन ये कर सकता है। स्पष्टतः एला की माँ ने उसके लिए ऐसा किया। और फिर एला की स्थिति बदलने के लिए कुछ घटित होता है, और उसकी कल्पना उजागर हो जाती है। लेकिन यह इतना लंबा समय हो गया है, शायद हमेशा के लिए। जब से वह अपनी रचनात्मक बुद्धि को स्वीकार करने में सक्षम हुई है कि वह उस पर भरोसा करने या यहाँ तक कि स्वीकार करने में सक्षम नहीं है कि उसका मस्तिष्क उसे क्या बता रहा है। stopmotion मुख्य रूप से एक एनिमेटेड फ़िल्म नहीं है। लेकिन ये stopmotion animation की अपरिहार्य विचित्रता का उपयोग करती है, घबराए हुए आंदोलन की अलौकिक घाटी जो इस तथ्य को उजागर करती है कि हम एक निर्जीव वस्तु को जीवित होते हुए देख रहे हैं, ऐसे तरीकों से, जो एक की अवधारणा को चुनौती देते हैं। कार्टून फ़िल्म। जैसे ही एला ने अपने स्वयं के आविष्कार के एक stop motion animated shot पर काम शुरू किया। यह एक छोटी लड़की के बारे में है जिसे एशमन नामक एक दुर्भावनापूर्ण प्राणी, वह आदमी जिससे कोई नहीं मिलना चाहता, द्वारा पीछा किया जा रहा है। वह किस शारीरिक और भावनात्मक अलगाव में जी रही है पूरी तरह से वीरानी हो जाती है। और उसकी कहानी अपने आप में इस हद तक जीवंत हो जाती है कि वास्तविकता और आविष्कार मिश्रित हो जाते हैं और उसके पात्र उसकी वास्तविक दुनिया में जीवंत हो उठते हैं। कम से कम उसके अपने मन में। यह कोई काल्पनिक फ़िल्म भी नहीं है। यह पागलपन की ओर बढ़ने के बारे में है, और केवल एला, उसके आसपास कोई और नहीं, प्रेतवाधित है, यहाँ तक कि अपने काम से भी पीछा किया जाता है। रचनात्मक राक्षस। वास्तव में, stopmotion झगड़ालू लोगों के लिए नहीं है। ये खूनी, भावपूर्ण, आंतीय है, लेखन, और विस्तार से सभी कलाओं के बारे में पुराने सिद्धांत की एक अविस्मरणीय अभिव्यक्ति है। यह आसान है। आप बस बैठ जाएँ और एक नस खोलें। लेकिन खून खराबा केवल वास्तविक भयावहता की सेवा में है, जो असामान्य रूप से मनोवैज्ञानिक रूप से आश्चर्यजनक है और रचनात्मक झुकाव वाले किसी भी व्यक्ति के लिए पूरी तरह से परेशान करने वाला है और शायद अपनी कल्पना से संघर्ष कर रहा है। कि कुछ कहानियाँ बताए जाने की मांग करती हैं और बताई जानी चाहिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप उनका कितना विरोध करते हैं।